Hello friends and dear students, आज हम डिस्कस करेंगे 29 important MCQs of unit 4 from medicinal chemistry third course code BP 601T, जो कि हमारे B Pharm six semester third year students और साथ ही साथ उन सभी बच्चों के लिए जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं काफ़ी लाभदायक साबित होंगे। ये हमारी यूनिट 4 का Part 2 वीडियो है जहाँ पे हम लोग एंथेलमेंटिक्स, Sulphonamides और सल्फोन से रिलेटेड MCQs को उनके सॉल्यूशंस और explanations के साथ देखेंगे ताकि इनसे रिलेटेड कोई और प्रश्न आपके सामने आए तो आप उनको भी आसान तरीके से सॉल्व कर पाएँ। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा सबसे पहला प्रश्न है, which anti helminthic is benzimidazole derivative, diethyl carbamazine, oxamniquine, niclosamide या फिर मेबेंडाजोल। अगर हम लोग इन सब में का स्ट्रक्चर देखें, इन सभी कंपाउंड्स का, तो और सबसे पहले हम लोग मेबेंडाजोल का स्ट्रक्चर देखते हैं। मेबेंडाजोल के स्ट्रक्चर को अगर आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम लगा हुआ है जहाँ पर एक बेंजीन जो है वो इमिडाजोल के साथ जो है फ्यूज्ड है, और इस प्रकार की जो रिंग सिस्टम होती है इसी को हम लोग बेंजिमिडाजोल कहते हैं। इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा डी, यानी कि मेबेंडाजोल। मेबेंडाजोल हो गया, थाइमेंडाजोल हो गया या एल्बेंडाजोल हो गया, ये तीनों के तीनों जो है वो हमारे बेंजिमिडाजोल डेरिवेटिव्स के अंतर्गत आते हैं। अगर हम बात करें डाईथाइल कार्बामेजीन की तो ये पिपराजीन डेरिवेटिव होता है। पिपराजीन इटसेल्फ जो है वो हेलमिंथिक के तरीके से यूज़ किया जाता है, लेकिन उसका एक डेरिवेटिव है डाईथाइल कार्बाजीन जो कि यूज़ काफ़ी अच्छा यूज़ है हेलमिंथिक्स को मारने के लिए। दूसरा हमारे ऑक्सामिक्विन जो है वो क्यूनोलिन डेरिवेटिव होता है, जबकि निकोसोलामाइड जो है वो बेंज एमाइड डेरिवेटिव के रूप में यूज़ किया जाता है। तो क्लासिफिकेशन में क्ला, केमिकल क्लासिफिकेशन के ऊपर काफ़ी प्रश्न जो है वो बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following are pathogenic helminthics. इसमें से कौन से हेलमिंथ हैं जिनका हम लोग, जिनको मारने के लिए हम लोग एंथेलमिंथिक्स का प्रयोग करते हैं या फिर ये पैथोजेनिक होते हैं किसी भी व्यक्ति को। आपके ऑप्शंस हैं निमेटोड्स जिन्हें हम राउंड वॉर्म भी कहते हैं, ट्रेमेटोड्स जिन्हें हम फ्लूक वॉर्म्स भी कहते हैं, और कैस्टोड्स जिन्हें हम लोग टेप वॉर्म कहते हैं। तो ये तीनों के तीनों जो हैं वो ह्यूमंस के लिए पैथोजेनिक होते हैं, बीमारियां कॉज करते हैं, इसीलिए जो हमारा ऑप्शन होगा D, it will be the right answer. Next question is helminthic, anti helminthic with heterocyclic isoquinoline derivative. Isoquinoline derivative इनमें से कौन है? एल्बेंडाजोल, थाइबेंडाजोल, ऑक्सामिक्विन या प्राजिक्विंटल। अब आप देखिए एल्बेंडाजोल और थाइबेंडाजोल जो है वो बेंजिमिडाजोल डेरिवेटिव है, अभी हमने पहले क्वेश्चन के आंसर में बताया आपको। ऑक्सीमिक्विन जो है वो क्यूनोलिन डेरिवेटिव है, जबकि प्राजिक्विंटल जो है वो आइसोक्यूनोलिन डेरिवेटिव है, जैसा कि आपको यहाँ पर स्ट्रक्चर में इसके दिखाई दे रहा है। ये है हमारी बेंजीन रिंग और ये है हम उसके साथ associated heterocyclic nitrogen containing ring. अगर ये इस पोजीशन पे होता तो इसे हम क्यूनोलिन कहते हैं, क्योंकि ये सेकंड पोजीशन पे है, इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, आइसोक्यूनोलिन कहते हैं। और ये जो रिंग सिस्टम है वो हमें प्राजिक्विंटल में देखने को मिलता है, इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा D, praziquantel. Next question is.
Starting material for the synthesis of diethyl carbazine is N methyl piperazine, phosgene और diethyl carbamoyl chloride, both A and B, none of the above. तो अगर हम इसकी सिंथेसिस को देखें ध्यान से तो हम देख पा रहे हैं कि एन मिथाइल पिपराजीन हमारा स्टार्टिंग मटेरियल है। इसकी रिएक्शन अगर हम लोग डाई इथाइल कार्बोमाइल क्लोराइड के साथ कराते हैं या सिंपल फॉस्जीन के साथ कराते हैं तो हमें प्रोडक्ट जो है वो प्राप्त होता है। और फिर लास्ट में हम लोग सिट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करा करके इसको डाई इथाइल इसका सॉल्ट बना लेते हैं, that is diethyl carbazine citrate. अगर आपके पास जो है मान लीजिए डाई इथाइल कार्बोमाइल नहीं है, जैसे कि यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं, तो हम लोग फॉस्जीन के साथ रिएक्शन कराते हैं एंड then फिर लास्ट स्टेप में जा करके उसे डाई इथाइल अमीन के साथ रिएक्शन करा करके डाई इथाइल कार्बाजीन में प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर इन तीनों में से यानी कि डाई इथाइल कार्बोमाइल क्लोराइड, फॉस्जीन या एन मिथाइल पिपराजीन, इन तीनों में से जो भी आपके ऑप्शंस में आपको मिलता है इस तरीके के प्रश्न में, आप उसको ही सही आंसर मानेंगे। यहाँ पे ये सब मिल रहे हैं, इसीलिए हम लोग का आंसर होगा C, that is both A and B, यानी कि एन मिथाइल पिपराजीन भी और फॉस्जीन या फिर डाई इथाइल कार्बोमाइल क्लोराइड जो उपलब्ध हो उसके हिसाब से हम लोग सिंथेसिस इसकी कर सकते हैं। Next question is N methyl N six benzoyl one S benzimidazole two yl carbamate is IUPAC name of which drug. तो ये आपके ऑप्शन हैं, लेकिन अगर इस नाम से हम लोग स्ट्रक्चर देखें तो बहुत क्लियर हो जाता है। ध्यान से देखिएगा, ये हमारा यहाँ पर बेंजिमिडाजोल डेरिवेटिव है, जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है। पहले वाले नाइट्रोजन के ऊपर एच लगा हुआ है, इसीलिए इसे वन एच बेंजिमिडाजोल बोलते हैं। और इसके दूसरे नंबर पे आपको यहाँ पर आ, क्या देखने को मिल रहा है, ध्यान से देखिए, दूसरे नंबर पे यहाँ पे हमको कार्बामाइड दिखने को मिल रहा है, जिस पे भी एक मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, इसीलिए इसे मिथाइल कार्बामाइड के नाम से जान रहे हैं। नेक्स्ट, और इसके साथ ही साथ यहाँ पर सिक्स पोजीशन पे, इसके सिक्स पोजीशन पे ये आपको दिखाई दे रहा है बेंजोइल ग्रुप, और ये जो है वो हमारे मेबेंडाजोल का स्ट्रक्चर है, मेबेंडाजोल ड्रग का, जैसा कि हम लोगों ने पहले भी देखा था। इसीलिए जो आंसर होगा होगा डी, दैट इज मेबेंडाजोल। ये मेबेंडाजोल का आईयूपीएसी नाम है। तो कुछ आईयूपीएसी नाम पे या स्ट्रक्चर के ऊपर कई सारे प्रश्न आपको मिल सकते हैं। Next question is drug of, of choice for ascariasis. Ascariasis जो होती है वो एक प्रकार का हमारा वॉर्म है या फिर हम कह सकते हैं हेलमिंथ है, और इसको मारने के लिए छोटे बच्चों में या कई बार एडल्ट्स में इसका इन्फेक्शन हो जाता है, और इसको आ, मारने के लिए जो सबसे अच्छी ड्रग है वो एल्बेंडाजोल है। आपने देखा होगा कि जो छोटे बच्चों के स्कूल्स हैं वहाँ पर फ्री में एल्बेंडाजोल जो है वो दी जाती है बच्चों को खिलाने के लिए, वो इसी से बचाने के लिए आपको दी जाती है। तो इसीलिए जो आंसर है वो है D, that is albendazole. Next question is the helminthic, uh, anthelmintic uh, activity of albendazole is due to inhibition of nitric acid synthesis, binding with protein beta tubulin, activation of heme polymerase या फिर इनहिबिशन ऑफ डीएनए गायरेज। तो एल्बेंडाजोल है, मिबेंडाजोल है या थाइबेंडाजोल, यानी जितने भी बेंजामिडाजोल डेरिवेटिव्स हैं ये सब के सब बीटा ट्यूबुलिन प्रोटीन के साथ बाइंड करके उसको इनएक्टिवेट करते हैं और फिर आगे चल करके जो है हेलमिंथ की जो ग्रोथ है उसको रोकते हैं या उसको डेथ करने में मदद करते हैं। तो इसीलिए जो आंसर होगा वो हमारा B, that is binding with protein beta tubulin. Next question is what is the mechanism of action of niclosamide. Niclosamide जो है वो एक बेंजएमाइड डेरिवेटिव होता है, यह आपको पहले पता होना चाहिए। ऑप्शंस हैं आपके increasing cell membrane permeability for the calcium resulting in paralysis, dislodgement and death of helminthes. Second option is in inhibiting oxid oxidative phosphorylation in some species of helminthes. D option is blocking acetyl chloride transmission at the myoneural junction and the paralysis of helminthes. या फिर D option inhibiting microtubule synthesis in the helminthes and irreversible impairment of the glucose uptake. तो देखा जाए तो निकोसोलामाइड जो है वो कुछ इस तरीके से कार्य करती है कि वो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन को इनहिबिट करके अपना एक्शन जो है वो शो करती है। इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा B, that is inhibiting oxidative phosphorylation in the some species of helminthes. Next question is what is the mechanism of action of mebendazole. Same options हैं जो कि पिछले क्वेश्चन में हमने देखे थे और हम लोगों ने बात की थी एल्बेंडाजोल, मेबेंडाजोल और थाइबेंडाजोल, जितने भी बेंजामिडाजोल डेरिवेटिव हैं ये सब के सब माइक्रोट्यूब्यूल या प्रोटीन पे इफेक्ट करके उसे बाइंड करके उसको इनहिबिट करते हैं, तो बिल्कुल सही होगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनहिबिटिंग माइक्रोट्यूब्यूल सिंथेसिस हो रही है हेलमिंथिक्स के अंदर और irreversible impairment of the glucose uptake हो रहा है। ये दोनों कार्य करने का काम बेंजिमिडाजोल डेरिवेटिव्स करते हैं, इसीलिए जो आंसर होगा वो डी होगा। तो यहाँ मेबेंडाजोल भी हो सकता है, थाइमेंडाजोल भी हो सकता है और एल्बेंडाजोल हो सकता है। तीन ड्रग्स आपके सिलेबस में, तीनों के लिए आप सेम जो चीज़ है वो आपको देखने को मिल सकती है। Next question is dot that that dash कौन सी ड्रग है जो ब्लॉक करती है acetylene transmission at the myoneural junction and paralysis of helminthes वो कॉज करती है। निकोसोनामाइड है, डाईथाइल कार्बाजीन है, मेबेंडाजोल है या लिमेंसासोल है। तो देखिए मेबेंडाजोल और निकोसिनामाइड का तो आपने कार्य अभी देख ही लिया। तो सिर्फ जो हमारे पिपराजीन डेरिवेटिव्स होते हैं जैसे कि पिपराजीन इटसेल्फ या फिर डाईथाइल कार्बाजीन, ये जो है ब्लॉक करते हैं एसिटिलीन ट्रांसमिशन को मायोन्यूरल जंक्शन पे, और जिसकी वजह से हेलमिंथिस के अंदर पैरालिसिस कॉज होती है और अल्टीमेटली डेथ ऑफ हेलमिंथ जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। तो इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा, यहाँ पे नंबरिंग ऊपर नीचे हो गई, that is C diethyl carbazine. Next question is which of the following is a new sorry natural drug, यहाँ पे स्पेलिंग ठीक कर लीजिएगा, natural drug which binds to GABA mediated chloride ion channels of microflora.
which causes increased permeability, hyperpolarization and death of helminthics. तो ये एल्बेंडाजोल, थाइबेंडाजोल, आइवरमेक्टिन या फिर प्राइजिक्विंटल। तो देखिए एल्बेंडाजोल, थाइबेंडाजोल या फिर प्राइजिक्विंटल, ये तीनों की तीनों ड्रग जो हैं वो हमारी सिंथेटिक ड्रग्स हैं। केवल इनमें से एक ही है हमारी आइवरमेक्टिन, जिसका स्ट्रक्चर आपके सामने है, जो कि एक मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक के तरीके से आपको देखने को मिलेगी। यह देखिए मैक्रोलाइड रिंग यहाँ पर हमको बड़ी सी दिखाई दे रही है, जैसे कि मैक्रो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स में आपने देखा था। These are the sugar molecules, यहाँ पे हमें शुगर मॉलिक्यूल्स दिखाई दे रहे हैं। और ये जो ड्रग है ये एक नेचुरल ड्रग है और ये काफ़ी अच्छी हेलमिंथिक एजेंट के रूप में यूज़ की जाती है। और आजकल आपने देखा होगा कि कोरोना के केस में भी इसको जो है कई सारे डॉक्टर्स ने प्रिस्क्राइब किया था साथ में साथ लेने के लिए। और ये ड्रग जो है वो इसका जो मोड ऑफ एक्शन है वो ये है कि ये परमेबिलिटी को इंक्रीज़ कर देती है, हाइपर पोलराइजेशन कॉज करती है हेलमिंथ के अंतर्गत, जिसकी वजह से उनमें जो GABA mediated ion chloride ion channels हैं उनको खोल करके परमेबिलिटी को इंक्रीज़ करेगी, जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा सी। तो इस क्वेश्चन से आपको स्ट्रक्चर पे भी प्रश्न आ सकता है कि मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक होना चाहिए, नेचुरल है कि नहीं है, इस पर एक प्रश्न बन सकता है, और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पे तो प्रश्न बन ही सकता है। तो इस प्रश्न से कई सारे प्रश्न आप देख सकते हैं, बट थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं यहाँ पर, इसको आप जरूर देख लीजिएगा। Next question is structurally ivermectin is, अगर स्ट्रक्चर के बेसिस पे आइवरमेक्टिन को देखा जाए तो वो क्या है, two sorry twenty two twenty three dihydro avermectin B one sorry B one A, या फिर twenty two twenty three dihydro avermectin B one B, या फिर it is a mixture of eighty twenty of both A and B, या नन ऑफ द अबव। तो अगर हम लोग इसका स्ट्रक्चर दोबारा से देखें तो हम देख पा रहे हैं जो ड्रग अभी आपने स्ट्रक्चर देखी थी इसमें सब कुछ सेम है, अंतर केवल क्या है बी वन ए और बी वन बी में यहाँ पर आ, ये जो आ, शुगर का मॉलिक्यूल लगा हुआ है इस पर, इस पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर इथाइल ग्रुप है और यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, मिथाइल ग्रुप दिख रहा है, केवल ये अंतर है, बाकी सब कुछ सेम है। और इन दोनों ड्रग्स का यानी कि बी वन ए का एटी परसेंट और बी वन बी का जो है हमारा ट्वेंटी परसेंट का एक मिक्सचर होता है आइवरमेक्टिन में, और इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा C, that is it is a mixture of twenty and twenty sorry eighty and twenty का रेशियो में बी वन ए और बी वन बी का मिक्सचर होता है। और यहाँ पे जो अंतर है दोनों में ये भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर जो डिफरेंस है इन दोनों के बीच में वो एक सिंगल मिथाइल चेन का है जो कि बी वन बी में हमको देखने को मिलती है, और जबकि बी वन ए में हमको यहाँ पर ये इथाइल ग्रुप देखने को मिल रहा है। यही अंतर है इन दोनों के स्ट्रक्चर में। Next question is Starting material for the synthesis of mebendazole is N methyl piperazine, diethyl carbamoyl, both A and B और फोर क्लोरोबेंजोफिनोन। तो एन मिथाइल पिपराजीन और डाई इथाइल कार्बोमाइल जो है ये तो आ, क्या नाम है दूसरी ड्रग का जो हमारी थी डाई इथाइल कार्बोमाइल सिट्रेट उसकी सिंथेसिस के लिए हो गया। लेकिन जो हमारा फोर क्लोरो बेंजोफिनोन है, जैसा कि अगर हम लोग मेबेंडाजोल की स्पेल सॉरी सिंथेसिस देखें तो बहुत ही क्लियर हो जाता है। यहाँ पर फोर क्लोरोबेंजोफिनोन में हम लोग नाइट्रेशन करते हैं, तो कई बार स्टार्टिंग मटेरियल के रूप में हम लोग जो है थ्री नाइट्रो फोर क्लो फोर क्लोरोबेंजोफिनोन भी ले सकते हैं, इसको भी एज ए स्टार्टिंग मटेरियल लिया जा सकता है। बट जनरली हम लोग फोर क्लोरोबेंजोफिनोन का नाइट्रेशन करके रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं, फिर उसका रिडक्शन करते हैं एंड then last में जा करके यहाँ पर ये ये देखिए यहाँ पर सबसे लास्ट वाले स्टेप में हम लोग इसकी रिएक्शन मिथाइल थायोयूरिया के साथ कराते हैं और फिर हमें जो है मेबेंडाजोल का स्ट्रक्चर जो है वो प्राप्त हो जाता है। तो इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा हमारा डी, यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए हुए हैं उसके हिसाब से फोर क्लोरो बेंजोफिनोन। आपके ऑप्शंस में कई बार ऐसा भी हो सकता है कि three nitro four sorry four chloro three nitro benzophenone भी हो सकता है, यानी कि ये वाला स्ट्रक्चर भी हो सकता है। अगर ऐसा है तो भी आप जो है उसको ही सही आंसर मानिएगा, इन दोनों में से जो मिल जाए वो सही आंसर होगा। Next question is Sulphonamides are the derivatives are sulfacetamide, sulfadiazine, sulfamethoxazole या फिर सल्फानीलामाइड। तो जो हमारी सल्फोनामाइड की जो क्लास ऑफ ड्रग्स होती हैं वो इस जो डेरिवेटिव आपको दिखाई, ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसके डेरिवेटिव होते हैं। और इनको थोड़ा ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पर एक सल्फोन ग्रुप है और इसके साथ एमाइड ग्रुप लगा हुआ है, और इसीलिए इसे, या फिर हम कह सकते हैं ये एनिलीन है जिसके ऊपर सल्फो सल्फोनामाइड ग्रुप लगा हुआ है। तो इन दोनों को जोड़ करके हम लोग एक साथ बोलते हैं सल्फोनामाइड्स, और इसे हम बोल सकते हैं सल्फानीलामाइड। सल्फानीलामाइड जो है ये बेसिक मॉइटी है, स्ट्रक्चर है ऑफ द सल्फोनामाइड्स, जबकि सल्फासीटामाइड, सल्फाडायाजीन और सल्फामिथॉक्साजोल ये तीनों जो हैं वो ड्रग्स के नाम हैं, एग्जाम्पल्स हैं सल्फोनामाइड्स के। तो इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा D, that is sulfanilamide. Next question is dash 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 drug का नाम है, यहाँ पे डालना है आपको, is metabolic product of Pronstyle. Pronstyle was the first जो है आइसोलेटेड प्रोडक्ट था और इससे ही फिर आगे चल के सल्फोनामाइड्स हम लोगों ने बनाए थे। तो प्रॉन्स्टिल का जब हम लोग मेटाबॉलिज्म करते हैं, जैसा कि आपके सामने है, जब इसकी मेटाबॉलिज्म की जा की जाती है और ये बैक्टीरिया के द्वारा भी किया जा सकता है, बैक्टीरिक रिडक्शन हो सकता है या मेटाबॉलिक रिडक्शन जब भी हम करेंगे तो यहाँ पर ये एन डबल बॉन्ड एन का जो पार्ट पोर्शन है यहाँ से ये ब्रेक करता है। इसके ब्रेक होने से हमको सल्फानीलामाइड बनता है, जो अभी हमने बेसिक मॉइटी आपको दिखाई थी, सल्फानीलामाइड बनता है और साथ ही साथ जो है ट्राईअमीन बेंजीन जो है ये भी प्राप्त होता है। लेकिन ये जो चीज़ प्राप्त हुई सल्फोना सल्फानीलामाइड, ये सबसे पहले आ, आप कह सकते हैं कि प्रोडक्ट की तरीके से प्रॉन्स्टिल काम कर रहा था जो कि सल्फानीलामाइड को प्रदान कर रहा था, और यही एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी जो है वो शो करती है। और इसके डिफरेंट डेरिवेटिव बनाते हैं तो उसको ले ले जाके हम लोग सल्फोनामाइड्स के क्लास के अंतर्गत रखते हैं। इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा सल्फानीलामाइड, यानी कि A option. Next question is Starting compound for the synthesis of sulfacetamide is four amino benzene sulfonyl chloride, sulpho sulfanilamide may be A और बी दोनों में से कोई भी प्रेजेंट हो तो भी आप सिंथेसिस कर सकते हैं, नन ऑफ द अबव। तो ये इसकी अगर हम लोग सिंथेसिस देखें तो बहुत ही सिंपल सा है, दो तरीके की सिंथेसिस है यहाँ पर। अगर आपके पास four amino benzo benzene sulfonyl chloride अगर प्रेजेंट है तो उसकी रिएक्शन एसिटामाइड के साथ करा करके देखिए सिंपल सा, यहाँ से सी एल, यहाँ से एच एस सी एल बाहर निकलेगा, ये पूरा का पूरा इस पर जुड़ जाएगा, आपको मिल जाएगी सल्फासीटामाइड। लेकिन अगर ये ना हो करके आपके पास फोर अमीनो बेंजीन सल्फोनामाइड है, जिसे हम लोग सल्फानीलामाइड भी बोल रहे हैं, अभी अभी हम लोगों ने देखा था, अगर सल्फानीलामाइड की का एसिटाइलेशन करते हैं with the presence of acetic anhydride, तो फिर यहाँ से क्या होगा, यहाँ से ऑक्सीजन, यहाँ से हाइड्रोजन, वाटर बाहर निकलेगा, ये इस पर जुड़ेगा, एसिटाइलेशन हो जाएगा और इसके बाद फिर इसकी हाइड्रोलिसिस करेंगे हम लोग तो हमें सल्फा सीटामाइड प्राप्त हो जाएगी। यानी अगर हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन में ए और बी दोनों में दोनों जो हैं दोनों तरीके से सिंथेसिस करने वाले ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसीलिए जो हमारा आंसर होगा यहाँ पर वो होगा C, that is may be A और बी। लेकिन अगर इन दोनों में से जो भी आपके ऑप्शन में अकेला मिल जाए वही आपका आंसर हो जाएगा। अगर दोनों मिल रहे हैं तो दोनों आंसर होगा आपका, दोनों में से कोई एक भी मिल रहा है तो आंसर होगा, क्योंकि इसकी सिंथेसिस दो आसान तरीके से की जा सकती है। Next question is which is true about sulphonamides, they are the generic name for the para amino benzoic sulphonamides, बिल्कुल सही बात है। It is the first effective class of antibacterial drugs used systemically, ये भी बात बिल्कुल सही है क्योंकि ये सबसे पहली ड्रग्स थी एंटीबैक्टीरियल जो कि सिस्टम में दी जा सकती थी, सिस्टमली दी जा सकती थी, इनका प्रयोग किया जा सकता था। और साथ ही साथ ये these are found as a metabolic product of prontosil, जब हमने देखा प्रोस्टिल सबसे पहला प्रोडक्ट था जो कि आइसोलेटेड था, उसका मेटाबॉलिज्म करके जो ड्रग प्राप्त हुई, यानी कि प्रोस्टिल एज अ प्रोडक्ट यूज़ होता है, अगर यूज एक प्रश्न ये भी बन सकता है, और उससे जो है Sulphonamides जो है हमें प्राप्त हुई और फिर वो आगे चल करके उनकी पूरी एक क्लास बन करके सामने आई। तो इसीलिए यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि ये तीनों बातें जो हैं Sulphonamides के बारे में जो लिखी हुई हैं ये बिल्कुल सही हैं। Next question is both N one and N four substituted sulphonamide is. अब देखिए इसका क्लासिफिकेशन जो है ड्रग का वो आपने देखा होगा, और इसमें आ, हम लोगों को सबसे पहले अगर हम इसके बेसिक स्ट्रक्चर की बात करें सल्फानिलामाइड की, तो बहुत ही चीज़ें खान क्लियर हो जाती हैं। जो ये वाला नाइट्रोजन है इसे हम लोग एन वन नाइट्रोजन बोलते हैं। इस नाइट्रोजन को जो कि बेंजीन का या एनिलीन के ऊपर जो लगा हुआ है इसे हम क्या कहते हैं एन फोर नाइट्रोजन। तो जनरली जब हम लोग एन वन पे नाइट्रोजन पे जो ये हाइड्रोजन्स लगे हुए हैं इनका सब्स्टिट्यूशन करते हैं जनरली, तो हमें डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स प्राप्त होते हैं। यानी कि सल्फा सल्फानिलामाइड के इस हाइड्रोजन को एज पर द सारे स्टडीज़ हम हटाते हैं हाइड्रोजन पर, इस नाइट्रोजन के जो हाइड्रोजन हैं उनको रिप्लेस करते हैं, कई बार कुछ एलिफेटिक ग्रुप्स के साथ, कई बार एरोमेटिक ग्रुप्स के साथ, कई बार हेट्रोसाइक्लिक ग्रुप के साथ, और एक्टिविटी जो है वो इंक्रीज होती है। तो इस जगह से एक्टिविटी बढ़ाने का काम करते हैं। इसका सब्स्टिट्यूशन बहुत कम होता है, यानी एन फोर पे जो हाइड्रोजन्स हैं इनका सब्स्टिट्यूशन नहीं करते हैं, क्योंकि ये ग्रुप हमको एक्टिविटी के लिए चाहिए। तो या फिर इसको अगर हम लोग सब्स्टिट्यूट करते हैं एसाइल ग्रुप के साथ अगर करते हैं, एसाइलेशन अगर यहाँ पे करते हैं, तो क्या होता है कि एज अ प्रोडक्ट ये प्राप्त होती है। शरीर में जाने के बाद ये टूटेगा, टूटने के बाद वापस से यहाँ पे अमीन ग्रुप हमें मिल जाएगा, अमीनो ग्रुप, और फिर वो एक्टिव ड्रग के रूप में कार्य करेगा। तो जनरली जो सब्स्टिट्यूशन हम करते हैं एन वन पे करते हैं तो एक क्लास बनती है एन वन सब्स्टिट्यूटेड Sulphonamides की, और एक बनती है एन फोर सब्स्टिट्यूटेड जो कि प्रोड्रग्स होते हैं जनरली। और अगर दोनों में सब्स्टिट्यूशन किया जाए तो भी प्रोड्रग ही बनेगा। और यहाँ पर जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, जैसे सल्फाडायजीन दिख रहा है तो वहाँ पर एन एच टू ग्रुप फोर वाला प्रेजेंट है। सल्फासीटामाइड का भी स्ट्रक्चर आपने देखा जहाँ पे N H two group four number पर प्रेजेंट है। प्रोसिल एक तो प्रोडक्ट के रूप में हमें मिल रही थी जो कि पूरी तरीके से जहाँ पर एन वन और एन फोर सब्स्टिट्यूट नहीं है वो प्रोडक्ट ही है, उसको हम लोग छोड़ देते हैं। एक केवल बच रहा है सक्सिनाइल सल्फोथायाजोल, जहाँ पर हमारे एन फोर पे यानी कि एन फोर वाला जो नाइट्रोजन है ये देखिए, इस पे से एक हाइड्रोजन हटा करके यहाँ पे सक्सिनिल ग्रुप लगाया गया है और एन वन पे से एक हाइड्रोजन को हटा करके थायजोल लगाया गया है, थायजोल हेट्रोसाइक्लिक रिंग लगाई गई है। और इस वजह से ये है एक N one N four substituted sulphonamide, और ये एक कह सकते हैं कि प्रोडक्ट भी है जो कि आगे चल करके हमें सल्फोथायाजोल जो है हमारे शरीर के अंदर छोड़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा D, that is succinyl sulfothiazole. Next question is according to star studies of sulfonamide which is correct. Sulpho sulfanilamide skeleton is essential. बिल्कुल सही बात है, अगर सल्फानिलामाइड स्केलेटन को आप छेड़छाड़ करते हैं, मान लीजिए सल्फर को हटा करके कुछ और लगाने की कोशिश करते हैं या जो एन एच टू है उसको हटाने की कोशिश करते हैं, तो फिर क्या होगा कि एक्टिविटी पे बहुत सारा इफेक्ट पड़ेगा, वो कम हो जाएगी एक्टिविटी। डिस्प्लेसमेंट करते हैं अगर पैरा अमीनो ग्रुप को तो लॉस होती है एक्टिविटी में, बिल्कुल सही बात है। जो आपने पैरा या एनिलीन वाला जो ग्रुप देखा आपने जिसपे पैरा पोजीशन पे एन एच टू ग्रुप लगाया, अगर उसको ऑर्थो या मेटा पोजीशन पे आप लेकर जाएंगे तो भी एक्टिविटी कम हो जाती है, या उसको वहाँ से हटा देते हैं, रिप्लेसमेंट करते हैं उसका, तो भी जो है एक्टिविटी पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि वो कम हो जाती है, लॉस हो जाती है। यानी कि हम कह सकते हैं जो पैरा पोजीशन पे अमीनो ग्रुप है इट इज़ एसेंशियल. एक दो एग्जाम में पूछा भी गया है, सिंपल इसी पैरा पोजीशन वाले पे ही एक प्रश्न पूछा गया है, तो इसलिए इसका आपको ध्यान रखना चाहिए। सी ऑप्शन है हमारा sulphur of sulfonyl group must directly attach to benzene, ये बात भी बिल्कुल सही है। जो हमारा सल्फर है वो सीधे अटैच होना चाहिए हमारे बेंजीन रिंग के साथ, उसके बीच में अगर हम लोग कार्बन की चेन लगाने की कोशिश करते हैं या उसकी दूरी बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो भी एक्टिविटी कम होती है। Heterocyclic aromatic substitution and N one will potent compound, ये तो भी हमने देखा ही था। एन वन के ऊपर अगर हम लोग, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये एन वन के ऊपर अगर इस हाइड्रोजन को, एक हाइड्रोजन को हटा करके यहाँ पर हेट्रोसाइक्लिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं, एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं, तो एक्टिविटी बढ़ती है, बिल्कुल सही बात है। ये बेंजीन रिंग यहाँ पर ज़रूरी है, ये बात भी ज़रूरी है। अगर कई बार ये भी आ सकता है कि जो बेंजीन है इट इज़ एसेंशियल और नॉट, इट इज़ एसेंशियल. अगर यहाँ पे कोई और हेट्रोसाइक्लिक रिंग लगाने की कोशिश करेंगे तो भी एक्टिविटी गिरेगी। ये पैरा पोजीशन पे जो अमीनो ग्रुप लगा हुआ है इट इज़ ऑल्सो एसेंशियल, इसको भी नहीं हमें हटाना है।
और ये सल्फ-, सल्फर है इसे डायरेक्टली अटैच करना है किसके साथ, बेंजीन के साथ। तो ये सब कुछ सारी स्टडीज़ से हमें पता चलता है, इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा all of the above. All of the above इसलिए भी है क्योंकि हमने जानबूझ करके ये चारों ऑप्शंस डाले हैं, इन चारों ऑप्शंस के ऊपर एक एक प्रश्न जो है आपके लिए बन सकते हैं। Next question is trimethoprim is the derivative of pyridine, di aminopyrimidine या फिर मेथॉक्साजोल या फिर आइसोक्साजोल। अगर हम लोग स्ट्रक्चर देखें ट्राइमिथोप्रिम का तो बहुत ही साफ हो जाता है कि यहाँ पर एक हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम दिखाई दे रही है। ये हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम जो है वो पैरामिडीन है, यानी कि जब भी बेंजीन रिंग में से दो कार्बन निकाल करके पहले और तीसरे नंबर पे नाइट्रोजन लगाते हैं, जिसे हम लोग वन थ्री डाइजीन भी बोलते हैं, उसी को हम लोग पैरामिडीन बोलते हैं। अब इस पैरामिडीन को अगर आप ध्यान से देखिए तो इस पर दो अमीनो ग्रुप लगे हुए हैं, इसीलिए इसे हम लोग डाई अमीनो पैरामिडीन बोल सकते हैं, यानी कि डाई अमीनो पैरामिडीन डेरिवेटिव होता है हमारा ट्राइमिथोप्रिम। ये एक सल्फोनामाइड नहीं है, ये भी हमें याद रखना है क्योंकि यहाँ पे सल्फोनामाइड ग्रुप देखने को नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे आंसर होगा di amino pyrimidine will be the right answer, option number B. Next question is dash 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 is a short acting sulphonamide. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, लेकिन जानबूझ करके मैंने डाला है क्योंकि कई बार short, short, short acting, long acting, medium acting वाले प्रश्न भी आ सकते हैं। ये वैसे तो फार्माकोलॉजी में ज़्यादा आने चाहिए, फार्माकोलॉजी में इस तरीके के प्रश्न आ सकते हैं, बट क्योंकि क्लासिफिकेशन आपके भी सिलेबस में है तो इसलिए जो है ये आ सकता है। और इसका बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल है ए, that is sulfamethazine. Sulfamethazine ही केवल अकेली यहाँ पर शॉर्ट एक्टिंग है, बाकी ड्रग्स जो हैं वो या तो लॉन्ग एक्टिंग है या तो मीडियम एक्टिंग Sulphonamides हैं। Next question is sulphonamides block synthesis of. पूरे Sulphonamides जितने भी आपके यहाँ एग्जाम्पल हैं ये सब के सब एक जैसे ही कार्य करते हैं और इन सब का काम होता है डाईहाइड्रो फोलेट, फोलिक एसिड की जो सिंथेसिस है उसको ब्लॉक करना। पाबा जैसे ये दिखते हैं उसी तरीके से ये एक्ट करके और डाईहाइड्रोफोलिक एसिड की जो सिंथेसिस है उसको रोकने का काम करते हैं, ब्लॉक करते हैं उसकी सिंथेसिस को। और इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा D, that is D H F A. उसका शॉर्ट फॉर्म क्या है, D H F A. Next question is the following general structure is representative of sulphonamide, which of the following statement is true for the active sulphonamides. अब देखिए ये भी एक सार पे रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ पर आपके ऑप्शंस हैं R one can be H और एल्किल ग्रुप। ये आर वन जो है या तो एच हो सकता है या तो एल्किल ग्रुप हो सकता है। क्या ये बात सही है? नहीं, ये बात बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि आर वन पे एच तो हो सकता है लेकिन एल्किल ग्रुप जनरली नहीं लेंगे हम लोग, एसाइल ग्रुप लेंगे, क्योंकि हमने आपसे कहा कि जब ये आपके शरीर में जाए तो एज अ प्रोडक्ट पहुंचे और उसके बाद यहाँ पे जब सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो वो प्रोडक्ट बनाता है और जाने के बाद यहाँ पर एन एच टू ग्रुप को मिलना चाहिए जो कि एसाइल ग्रुप के साथ हो सकता है, बल्कि एल्किल ग्रुप के साथ ऐसा नहीं हो पाएगा। इसीलिए पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। दूसरा, R two must be hydrogen. अब यहाँ भी ध्यान दीजिए, आर टू अगर हमेशा हाइड्रोजन होगा तो एक्टिव ड्रग हमें प्राप्त नहीं होंगी। एक्टिव ड्रग प्राप्त करने के लिए हमको यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन करने पड़ते हैं, बल्कि ग्रुप लगाने पड़ते हैं, हेट्रोसाइक्लिक या एरोमेटिक रिंग सिस्टम लगाना पड़ता है, तब जाके एक्टिविटी आती है। यानी कि point number two is not also true. The aromatic ring is essential, ये बात भी बिल्कुल सही है भाई, ये बात तो सही है क्योंकि यहाँ पे जो एरोमेटिक रिंग हमें दिख रही है, बेंजीन रिंग दिख रही है, ये ज़रूरी है। इसे हम अगर हम लोग यहाँ से हटाते हैं तो फिर एक्टिविटी पूरी तरीके से क्या हो जाएगी, लॉस हो जाएगी। The sulphonamide functional group can be replace with an ester. अब ये कह रहे हैं कि ये जो सल्फोनामाइड ग्रुप लगा है इसे ही हटा देना। अरे अगर यही हटा देंगे तो हम इसे सल्फोनामाइड कहेंगे ही क्यों, हाँ कह ही नहीं सकते। इसीलिए, इसीलिए यानी कि ये कह रहे हैं एस्टर से आप इसको बदल सकते हैं, नहीं एस्टर से नहीं बदल सकते हैं इसको, सल्फोनामाइड ज़रूरी है। तो इन तीनों ऑप्शन, सॉरी चारों ऑप्शंस में से केवल एक आंसर, एक ऑप्शन ही सही दिखाई दे रहा है, that is the aromatic ring is essential इस स्ट्रक्चर के हिसाब से। इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा C, that is aromatic ring is essential. बाकी साथ ही साथ मैंने सारे ऑप्शन के वो भी आपको दे दिए। ए ऑप्शन जो कह रहा है कि हाइड्रोजन या एसाइल ग्रुप होना चाहिए, यहाँ पर एरोमेटिक रिंग नहीं हो सकती, यहाँ पे एल्किल लिखा हुआ है। अगर एसाइल होता तो हम लोग उसको सही कहते, लेकिन यहाँ पे एल्किल लिखा हुआ है इसीलिए ऐसा नहीं होगा। जो आर टू है वहाँ पे वैरायटी ऑफ ग्रुप्स लगे रहते हैं, इसीलिए ऑप्शन बी भी गलत है, और सल्फोनामाइड ग्रुप तो इसेंशियल होते हैं for the activity. Next question is starting material for the sulfamethoxazole synthesis is acetanilide with chlorosulfonic acid, ammonia and acetaldehyde, ethane one two diamine या नन ऑफ द अबव। तो सल्फामिथॉक्साजोल की अगर हम लोग सिंथेसिस देखें, थोड़ा सा अच्छा पिक्चर नहीं है लेकिन आप लोग बुक्स में से देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एसिटानिलाइड जो है इसको अगर हम लोग क्लोरोसल्फोनिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं, देन उसके बाद उसकी रिएक्शन थ्री अमीनो फाइव मिथाइल आइसोक्साजोल के साथ कराएंगे तो हमको जो है वो ड्रग मिलेगी लास्ट में आगे चल करके एल्कलाइन हाइड्रोलिसिस करके। तो ये प्रोसीजर है for the synthesis of sulfamethoxazole, और इसमें साफ साफ पता चल रहा है कि हम लोगों को एसिटानिलाइड को क्लोरोसल्फोनिक एसिड के साथ रिएक्ट कराना है तभी चल करके हमें प्रोडक्ट मिलेगा। तो इसीलिए जो स्टार्टिंग मटेरियल है सल्फामिथॉक्साजोल के लिए वो होगा A, that is acetanilide with chlorosulfonic acid. कई बार इन दोनों में से कोई एक भी हो सकता है, तो आप उसी को आंसर मान लीजिएगा। Next question is which of the following is folate reductase inhibitor. Folate reductase inhibitors इन दोनों में से, इन सब में से कौन है? पहला हमारा ट्राइमिथोप्रिम है, दूसरा कॉर्टिमोक्साजोल है और तीसरा बोथ या फिर नन ऑफ द अबव। तो भैया ट्राइमिथोप्रिम को जब हम लोग सल्फामिथॉक्साजोल के साथ लेते हैं तो उसी को हम लोग कॉर्टिमोक्साजोल बोलते हैं, और ये दोनों ड्रग्स जो हैं वो फोलेट रिडक्टेज इनहिबिटर के तरीके से ही कार्य करती हैं, इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा C, that is both of the above of trimethoprim and cotrimoxazole. Next question is, ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है भाई, बहुत सारा पूछा जाता है, फार्माकोलॉजी में भी पूछा जा सकता है, यहाँ पे भी पूछा जा सकता है, यहाँ पे तो स्ट्रक्चर दे के भी पूछा जा सकता है। तो कॉर्टिमोक्साजोल जो होती है it is an combination of, तो एकदम ध्यान से देखिए इसके नाम को एकदम समझ में आ जाएगा।
ये एक कॉम्बिनेशन वाली ड्रग है, तो सी मत, सी ओ मतलब हो गया कॉम्बिनेशन। ट्राइमॉक्साजोल, ट्राइमॉक्साजोल का मतलब हो गया ट्राई कहाँ से आया, ट्राइमिथोप्रिम से, और ऑक्साजोल कहाँ से आया, मिथॉक्साजोल से। तो इन सबको एक साथ लिख करके देखेंगे तो नाम बन जाएगा कॉर्टिमॉक्साजोल। तो इसीलिए जो आप अगर आप इन ड्रग का स्ट्रक्चर भी देखिए तो ये जो स्ट्रक्चर है ये है ट्राइमिथोप्रिम का। अभी अभी हम लोगों ने इसको देखा भी था एक क्वेश्चन में कि ट्राइमिथोप्रिम हो गई हमारी, और ये हमारा क्या हो गया, सल्फामिथॉक्साजोल हो गया। इन दोनों को एक साथ जब आप लेते हैं कॉम्बिनेशन में तो उसी को हम क्या कहते हैं, कॉर्टिमॉक्साजोल। और इसीलिए जो हमारा आंसर है बी, जहाँ पर ट्राइमिथोप्रिम एंड सल्फामिथॉक्साजोल लिखा है, वही होगा राइट आंसर। और ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार जो है वो पूछा जाता है। इन दोनों ड्रग्स को एक साथ लेने पर इनकी एक्टिविटी के लिए ये एंटागोनिज्म की, सॉरी एगोनिस्ट की तरीके से काम करते हैं, एक दूसरे की, इन क्या नाम है, प्रॉपर्टी को बढ़ाते हैं और अच्छी एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी हमको प्राप्त होती है। Next question is through reduction process sulfa sulfasalazine metabolized into salicylic acid and, and यहाँ लिखना छूट गया, एंड और क्या बनता है, एक तो सैलिसिलिक एसिड बनता है और एक क्या बनता है। देखिए अगर हम लोग इसकी मेटाबॉलिज्म देखें इस ड्रग की तो बहुत ही सिंपल सी मेटाबॉलिज्म है, बिल्कुल यहीं से टूटेगा जैसे कि हमारा प्रोस्टोनेल टूट रहा था। इसके टूटने की वजह से हमको यहाँ पर फाइव अमीनो सैलिसिलिक एसिड जो है वो प्राप्त हो रहा है, और ये फाइव अमीनो सैलिसिलिक एसिड है, फाइव अमीनो सैलिसिलिक एसिड प्राप्त हो रहा है और साथ ही साथ सल्फा पायराडीन जो है वो पूरी तरीके से अलग हो रही है। तो इसका रिडक्शन किसके साथ कर सकते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं इसका रिडक्शन एजो रिडक्टेज के साथ हो सकता है। यहाँ पर हमको सल्फा पायराडीन प्राप्त होती है और फाइव अमीनो सैलिसिलिक एसिड, ये दो चीज़ें जो हैं इस ड्रग के मेटाबॉलिज्म से प्राप्त होती हैं। तो इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा C, that is sulfa pyridine. Next question is, इस, इसके आप ध्यान से देख लीजिए इसका मेटाबॉलिज्म, इस पर प्रश्न जो है कई बार पूछा गया है। Next question is dapsone is a ACE inhibitor, COX inhibitor, sorry ergosterol synthesis inhibitor या folic acid synthesis inhibitor. Dapsone भी जो है वो बैक्टीरियाज के ऊपर कार्य करता है। आ, कई बार इसको हम लोग जो है आ, क्या नाम है डिफरेंट डिफरेंट माइकोबैक्टीरियम के इलाज में भी हम लोग इसका प्रयोग करते हैं डैप्सोन का। तो ये स्टेरोग्रॉल सिंथेसिस इनहिबिटर तो नहीं हो सकता क्योंकि वो कहाँ पाई जाती है, फंगल सेल्स में पाई जाती है और ये बैक्टीरिया को मारता है। एस इनहिबिटर, कॉक्स इनहिबिटर नहीं हो सकता क्योंकि ये एक बैक्टीरिया को मारने के लिए, और बैक्टीरिया में फोलिक एसिड जो है वो बहुत काम की चीज़ है। तो हमारे डैप्सोन जो हैं वो फोलिक एसिड सिंथेसिस इनहिबिटर के रूप में कार्य करते हैं। इसका स्ट्रक्चर ध्यान से देखिएगा, ये भी एक सल्फोनामाइड नहीं है, ये याद रखिएगा, ये एक सल्फोन डेरिवेटिव है। यहाँ पे ये सल्फोन ग्रुप दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एमाइड ग्रुप नहीं है सल्फर के साथ, और इसीलिए इसे हम लोग सल्फोन डेरिवेटिव्स के अंतर्गत रखते हैं। ये भी एक प्रश्न बनता है, स्ट्रक्चर देकर के पूछा जा सकता है। इसीलिए जो आंसर होगा हमारा वो डी होगा, that is folic acid inhibitor and it is a sulphone derivative. आज का हमारे फोर्थ यूनिट का लास्ट क्वेश्चन जो है वो है which sulfa drug act as a prodrug, succinyl sulfathiazole, थैलाइड सल्फाथायाजोल या फिर बोथ ए एंड बी या नन ऑफ दीज. अगर इन सब का स्ट्रक्चर देखें तो मैंने आपको कई बार बताया, ये हमारे सक्सिनाइल सल्फ सल्फाथायाजोल का एग्जांपल है। यहाँ पे सक्सिनाइल ग्रुप है, यहाँ पे थायजोल ग्रुप लगा हुआ है, एन वन पे भी सब्स्टिट्यूशन है, एन फोर पे भी सब्स्टिट्यूशन है। ये शरीर के अंदर जाने के बाद यहाँ पर इसका हाइड्रोलिसिस होगा और मेटाबॉलिज्म होने की वजह से यहाँ पे एच, यहाँ पे ओ एच मिलेगा, ये अलग हो जाएगा सक्सिनिक एसिड बना करके, और यहाँ पे आपको एन एच टू ग्रुप वापस से मिल जाएगा, ड्रग हो जाएगी एक्टिव। तो ये एक हो गई प्रो ड्रग। अगर थैलाइल सल्फो सल्फाथायाजोल की बात करें तो ये भी सेम चीज़ है, यहाँ पर भी देखिए एसाइल ग्रुप लगा हुआ है, यहाँ पर भी हाइड्रोलिसिस होगी, एच प्लस आएगा और जिसकी वजह से यहाँ पे एन एच टू ग्रुप हमको बॉडी के अंदर वापस से मिल जाएगा। तो ये दोनों ही दोनों जो हैं वो सल्फाथायाजोल के ही प्रोडक्ट्स हैं और इसीलिए जो आंसर होगा वो होगा C, that is both A and B. तो ये थे हमारे 29 क्वेश्चन पार्ट सेकंड में, शायद 26 या कुछ क्वेश्चंस हमने पार्ट वन में बनाए थे क्योंकि ये यूनिट बड़ी थी, इसमें काफ़ी क्वेश्चंस बन सकते थे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि कोई और प्रश्न है इनसे रिलेटेड तो मैं जानबूझ करके कोशिश करता हूँ कि फार्माकोलॉजी वाले क्वेश्चंस इसमें ना डालूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है इसमें फार्माकोलॉजी के क्वेश्चंस आसानी से आ सकते हैं क्योंकि दोनों जगह पे सिलेबस सेम है। तो केमिस्ट्री से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन और अगर आपके दिमाग में आ रहे हैं, आपको कहीं मिल रहे हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम उसको आंसर करने की कोशिश करेंगे। आपके कोई सजेशंस हो वो भी आप लिख सकते हैं। वीडियो आपको अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हम लोगों ने बहुत कुछ पहले भी डाल रखा है, आने वाले दिनों में भी हम बहुत कुछ डालने वाले हैं। इसका जो PDF है वो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक समय में प्राप्त हो जाएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत।